आज हम खीरा से रायता की रेसिपी बनाएंगे। इस तरह से बनाकर सर्व करने से बहुत टेस्टी लगता है और हमारे सेहत के लिए भी अच्छा होता है। गर्मी के मौसम में इस तरह का रेसिपी बनाकर सर्व करने से हमारे सेहत के लिए अच्छा रहता है। खीरा के रायता की रेसिपी बनाने के लिए हम सबसे पहले खीरा का छिलका हटाकर पानी से साफ करके कद्दूकस कर लेंगे। अब हम दही को अच्छा से फेंट लेंगे, थोड़ा सा पानी रखेंगे, कद्दूकस किया हुआ खीरा रखेंगे, थोड़ा सा हम इसमें चाट मसाला रखेंगे। रायता जब हम सर्व करेंगे उसी समय इसमें नमक रखेंगे। पहले से नमक रख देने से रायता खट्टा हो जाता है। इसे अभी ही हम सर्व करेंगे, इसीलिए इसमें अभी नमक रख दे रहे हैं। अब हम इसमें धनिया पत्ता, पुदीना पत्ता और एक हरी मिर्च को इस तरह से चटनी बनाकर मिक्स कर लेंगे। ऐसे चटनी बनाकर मिक्स करने से बहुत टेस्टी लगता है। रायता का हमारा ये रेसिपी आपको पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। धन्यवाद।